राजस्थान का एक नेता ऐसा भी है जो सड़क पर संघर्ष करने के लिए जाना जाता है। पिछले एक दशक से लगातार हम देख रहे हैं कि जनता हो या युवा हो, हर किसी के हक के लिए वह सड़क पर संघर्ष करता हुआ नजर आया है। 2023 में बीजेपी की सरकार तो आ गई और सरकार में उनको मंत्री पद भी दिया गया, लेकिन आज भी वो हर किसी के हक के लिए संघर्ष करते हुए नजर आ रहे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं kirodi lal meena की, जो एक बार फिर से संघर्ष के रास्ते पर उतरते हुए नजर आ रहे हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं The Nagari News, मैं हूं ललित वर्मा। देखिए, kirodi lal meena वो नाम जो हमेशा संघर्ष के लिए पहचाना जाता है, चाहे जनता के हर मुद्दे की आवाज हो या फिर युवाओं के हक की बात हो, वह हमेशा सड़क पर संघर्ष करते हुए नजर आए। बीजेपी सरकार में उनको मंत्री पद दे दिया गया, लेकिन वो इस मंत्री पद से संतुष्ट नजर नहीं आए, क्योंकि उनका एक ही ब्रह्म वाक्य है कि वह सिर्फ लोगों के हितों के लिए संघर्ष करना ही जानते हैं, सत्ता की मलाई खाना उन्हें पसंद नहीं। एक बार फिर से kirodi lal meena उसी संघर्ष के रास्ते पर उतरते हुए नजर आ रहे हैं। चार महीने पहले उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, लेकिन अभी तक भी उनका इस्तीफा स्वीकार नहीं हुआ है और वह लगातार मुख्यमंत्री Bhajan Lal sharma से ये कह रहे हैं कि मेरा जो इस्तीफा है उसको स्वीकार किया जाए। तो वहीं दूसरी ओर अब kirodi lal meena का एक बड़ा बयान वायरल हो रहा है। वो बयान है एसआई भर्ती को लेकर दिया हुआ। देखिए, एसआई भर्ती के जो पेपर लीक हुआ था उसको लेकर पिछले दो साल से kirodi lal meena संघर्ष करते हुए नजर आए हैं। जब कांग्रेस की सरकार थी उस समय उन्होंने सड़क पर उतरकर इसका भारी विरोध किया था, तो बीजेपी की सरकार बनने के बाद भी लगातार वह इस मुद्दे को उठाते रहे। इसके साथ ही आरएएस भर्ती 2018 की जो भर्ती थी उसका भी संघर्ष kirodi lal meena लगातार कर रहे हैं। अभी पिछले दिनों एक बयान उन्होंने ये दिया कि एसआई भर्ती रद्द क्यों नहीं हो रही है, वह नहीं जानते हैं, उसमें लीपापोती क्यों हो रही है। पुलिस मुख्यालय द्वारा ये कह दिया गया है कि इस भर्ती का पेपर आउट हुआ है, तो वहीं हाईकोर्ट में भी इस बात को स्वीकार कर लिया गया है कि गड़बड़ तो कहीं तो हुई है। उसके बाद भजनलाल सरकार की ओर से कमेटी बैठाने का मतलब क्या है, औचित्य क्या है? क्या भजनलाल शर्मा इस पूरे मामले में लीपापोती कर रहे हैं, क्या देरी कर रहे हैं? इसको लेकर kirodi lal meena अपनी आवाज बुलंद कर रहे हैं। इसके साथ ही पिछले दिनों देवली उनियारा में भी एक कार्यक्रम में kirodi lal meena ने यह कहा कि बीजेपी के नेताओं के द्वारा मेरे कार्यकर्ताओं को परेशान किया जा रहा है या फिर लोगों को परेशान किया जा रहा है। ये उनका बयान काफी चर्चाओं में रहा था।
ऐसे में संघर्ष के रास्ते पर चलने वाले kirodi lal meena एक बार फिर से भजनलाल सरकार की टेंशन बढ़ाते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि उनके जो तेवर हैं वो तेवर इस समय वही kirodi lal meena के हैं जो कांग्रेस सरकार में हुआ करते थे। ऐसे में अब वक्त बताएगा कि आने वाले समय में क्या kirodi lal meena खुद ही अपनी भजनलाल सरकार के खिलाफ टेंशन खड़ी करेंगे, क्या उनकी मुसीबतें वे बढ़ती हुई नजर आएंगे। ऐसे में वो तमाम सवाल हैं जिनके जवाब राजस्थान की जनता जानना चाहती है। साथ ही ये भी जानना चाहती है कि क्या सच में kirodi lal meena एक बार फिर से जनता और युवाओं के लिए सड़क पर उतरते हुए नजर आ सकते हैं। आप देखते रहिए The Nagari News। मैं हूं ललित वर्मा।